Freen Becky Real Life Love Episode 8. Hello guys welcome back my YouTube channel so पिछले एपिसोड में हमने देखा था। फ्रीन बेकी से लाइव आने के लिए कहती है और वो दोनों लाइव आकर अपने फैंस को संबोधित करते हैं। फ्रीन बेकी को लेकर एक मॉल जाती है, जहाँ पर वो दोनों ही बहुत मस्ती करते हैं। फ्रीन बेकी को उस मॉल के हर एक पार्ट को दिखाती है एंड वो साथ में लंच करते हैं। फ्रीन लंच के टेबल पर कुछ फोटोज क्लिक कर रही होती है। तभी ओरंतारा पुनसाक की कॉल फ्रीन के पास आती है एंड वो उसे यही बताती है उन दोनों का आज एड शूट था एंड वो दोनों शूट पर कब तक आ रहे हैं। सो अब आगे फ्रीन एंड बेकी बहुत ही जल्दी में शूट हाउस पहुंच जाती है एंड शूट हाउस पर ओरंतारा पुनसाक का एक शूट चल रहा होता है। शूट हाउस पर पूरी टीम ये देखकर काफी खुश होते हैं कि फाइनली फ्रीन बेकी शूट पर पहुंच गई एंड उनकी टीम को ये भी डर था फ्रीन बेकी कहीं ये शूट को कैंसिल ना कर दें, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ and finally Freen Becky shoot पर पहुंच चुकी है। वो दोनों जब अंदर जाते तो देखते हैं ओरंतारा पूनसाक का एक शूट चल रहा होता है जिसमें ओरंतारा पूनसाक बेहद खूबसूरत एंड हॉट नजर आ रही थी। फ्रीन एंड बेकी उसे देखकर अपने मन में सोचती है वाह। तभी फ्रीन बेकी से कहती है ये ओरंतारा पूनसाक कब से इतना हॉट दिखने लगी। तभी बेकी फ्रीन के शोल्डर को हीट करती चुप करो फ्रीन। ओरंतारा पूनसाक एक कंपनी के ब्यूटी प्रोडक्ट्स एड्स के लिए शूट कर रही होती है। कुछ टाइम के लिए शूट में ब्रेक होता है एंड ओरंतारा पूनसाक फ्रीन बेकी के पास आती है और वो उन्हें हाय बोलती है एंड वो बेकी से कहती है तुम कहाँ थे यार, तुम लोग कितना टाइम लगा दिया है। एंड बेकी ओरंतारा पुनसाक को बोल देती है कि उनको ये शूट के बारे में नहीं पता था, बट फिलहाल हम लोग शूट के लिए आ गए हैं। तभी शूट मेकर्स कहता है ये ब्रेक खत्म होने के बाद फ्रीन बेकी का शूट लिया जाएगा एंड कुछ टाइम तक ब्रेक चलता है। फ्रीन बेकी एंड ओरंतारा पूनसाक कुछ डिस्कस कर रहे होते हैं। फ्रीन ओरंतारा पूनसाक से कहती है आजकल तुम किधर हो और कल तुमने वो इंस्टाग्राम पर बिकनी में क्या पोस्ट किया था। ओरंतारा पूनसाक कहती है क्यों तुम्हें वो पोस्ट हॉट नहीं लगी। तभी फ्रीन बेकी एक दूसरे को हाई फाई करते हैं और बहुत जोर से लाफिंग करते हुए कहते हैं कुछ ज्यादा ही हॉट थी।
और वो फिर हंसते। तभी ओरंतारा पूनसाक कहती है, तुम लोग मेरा मजाक उड़ा रहे हो, अभी रुको मैं वो पोस्ट ही डिलीट कर देती हूँ। और ओरंतारा पूनसाक अपनी इंस्टाग्राम आईडी ओपन करती है पोस्ट को डिलीट करने एंड फ्रीन उसके हाथ से फ़ोन छीन लेती है और कहती, हम लोग मजाक कर रहे थे, तुम्हें पोस्ट डिलीट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके एंड वो लोग बातें कर ही रहे थे। तभी शूट मेकर्स अनाउंस कर देता है, आगे के शूट के लिए सब लोग रेडी हो जाए, अगला शूट है फ्रीन एंड बेकी का, वो दोनों फर्स्ट एड्स शूट करने वाले हैं। Freen and Becky chocolate company के चोकोबार का उसके बाद में कुछ एड्स और भी है जो कि उन दोनों को आज ही कंप्लीट करने हैं। एंड फ्रीन बेकी का शूट स्टार्ट होता है एंड वो दोनों चोकोबार के बारे में फैंस को संबोधित करते हैं कि ये चोकोबार कितनी ज़्यादा यामी है एंड स्वीट है, आप सबको इसे ट्राई करना चाहिए। ये एड्स शूट करते टाइम फ्रीन एंड बेकी एक दूसरे को बहुत स्माइल देते हैं और एक एड्स शूट कंप्लीट होता है एंड अभी और शूट भी बाकी है। शूट मेकर्स दूसरे शूट के लिए सेटअप तैयार करते हैं और एक सीट पर ओरंतारा पूनसाक एंड फ्रीन बेकी बैठे होते हैं। फ्रीन बेकी अपने फोन में कुछ देख रहे होते हैं। ओरंतारा पूनसाक फ्रीन बेकी से कहती है, क्या है, तुम दोनों को अपने आप में लगे हो, मेरे से कोई बात नहीं कर रहा है। और तभी ओरंतारा पूनसाक फ्रीन को अपने हैंड से बहुत जोर से हीट करती है। फ्रीन अपने हैट को ऊपर उठाती है और वो भी ओरंतारा पूनसाक को जोर से हीट करती है। और साइड पर टू बॉयज खड़े होते हैं, उनमें से एक बॉय फ्रीन बेकी के हैड्स को होल्ड करके एक दूसरे के हेड को हीट कर देता है और वो बॉय बहुत ही फनी वॉइस में कहता है, तुम दोनों एक किस कर लो पब्लिक में, और वो बॉयज बहुत हंसते हैं। एंड फ्रीन बेकी भी शाय स्माइल करती है। और फिर से शूट मेकर्स अनाउंस करते हैं कि नेक्स्ट शूट के लिए रेडी हो जाए एंड नेक्स्ट शूट अकेले बेकी का होना होता है। मेकर्स बेकी को शूट के लिए बुलाते हैं एंड बेकी से मेकर्स कंपनी के कुछ प्रोडक्ट्स का एड्स करते हैं, जिसमें बेकी टू वाटर जेल के बारे में बताती है कि ये कितना यूजफुल है और उनके सभी फैंस को इसका इस्तेमाल करना चाहिए और उसके काफ़ी सारे बेनिफिट है। उसका रिजल्ट्स आपको यूज़ करने पर पता चलेगा और वो खुद भी उसका इस्तेमाल करती है बिकॉज उसका ये एड्स शूट एंड होता है और तुरंत ही नेक्स्ट एड्स के लिए शूट मेकर्स बोल देते हैं और नेक्स्ट एड्स होता है फ्रीन एंड बेकी का, जिसमें वो एक खाने वाले चिप्स का एड्स करते हैं और पहले एक एड्स शूट किया जाता है एंड बाद में फ्रीन बेकी चिप्स के टेस्ट के बारे में एक्सप्लेन करते हैं।
शूट स्टार्ट होता है, बेकी चिप्स का एक पीस लेकर खा रही होती है। फ्रीन बेकी से वो चिप्स छीनकर खुद खाने लगती है और बेकी को फ्रीन के माउथ से लेकर वो चिप्स खाना होता है और बेकी बहुत ही धीरे धीरे से फ्रीन के माउथ से अपने माउथ में लेती है और वो चिप्स को बाइट करती है। बेकी का अनजाने में फ्रीन के इतना क्लोज जाना फ्रीन की हार्ट बीट को बढ़ा देता है और वो दोनों चिप्स के टेस्ट को लेकर बोलती है, ये चिप्स बहुत ही यामी और स्पाइसी है एंड उनके जो भी फैंस है उनको ये चिप्स की टेस्ट को एक बार जरूर ट्राई करना चाहिए। एंड वो एड्स शूट फाइनली एंड होता है और सभी लोग अपने अपने घर जाने के लिए रेडी है और सभी लोग एक दूसरे को बाय बोलते हैं एंड अपने अपने हाउस निकल जाते हैं और फ्रीन बेकी भी अपने होम के लिए निकलते हैं। फ्रीन एंड बेकी अपनी कार में बैठते हैं और वो अपने हाउस की ओर निकल जाते हैं। फ्रीन बहुत ही साइलेंटली ड्राइविंग किए जा रही थी। तभी बेकी स्माइल करते हुए फ्रीन से कहती है, क्या हुआ है my heart को वो इतना क्वाइट क्यों है? फ्रीन कोई आंसर नहीं देती है। बेकी फिर से पूछती है, क्या हुआ है जान? तभी फ्रीन मुस्कुराते हुआ कहती है, कुछ नहीं हुआ जानू, हम लोग घर जा रहे हैं। थोड़ी देर में फ्रीन बेकी से कहती, I thinks तुम अपने घर जाओगी या तुमको मेरे हाउस पर रुकना है। बेकी फ्रीन के फेस को देखकर बहुत स्माइल करती है एंड वो फ्रीन से कहती है, उसे उसके होम पर ड्रॉप कर दो। बेकी फ्रीन के दिल की बात बहुत ही अच्छे से जानती है कि फ्रीन क्या सोच रही है, बट बेकी चाहती है अगर फ्रीन उसे उसके हाउस पर रोकना चाहती है सो डायरेक्ट कहे, बट फ्रीन भी बहुत ही रेयर केस में डायरेक्ट कुछ कहती है, अदरवाइज नहीं कहती है। बेकी का हाउस आने ही वाला होता है। तभी बेकी धीरे से फ्रीन के लेग्स पर अपने हैंड को रखती है और फ्रीन बेकी के फेस की ओर देखती है और बेकी फ्रीन के लेग्स को रफ करने लगती है। तभी फ्रीन कहती है, बेक्का क्या रहे हो आप? और बेकी बहुत स्माइल करते हुए कहती है, बिकॉज जो आप नहीं कर सकते क्योंकि आप दिस टाइम ड्राइविंग कर रहे हो। एंड फ्रीन भी स्माइल करती है और बेकी अपने हैंड को फ्रीन के नेक के पास लेकर जाती है और वो फ्रीन को अपने हैंड से इधर उधर टच करने लगती है। एंड तभी फ्रीन बेकी के हैंड को होल्ड कर लेती है और वो बेकी से कहती है, आप क्या कर रहे हो जानो, आपको पता है ना आपके इस तरह के टच से मेरी ब्रीदिंग हाई हो जाती है। तभी बेकी शाई फील करते हुए कहती है, यही तो मैं चाहती हूँ कि आप हाई पर हो जाए। तभी फ्रीन कहती है, बस भी करो जानू। एंड बेकी का हाउस आ जाता है और वो बेकी से कहती है, आपका हाउस आ गया है। तभी बेकी कहती है, मुझे घर नहीं जाना है बिकॉज मुझे तो अपनी ससुराल जाना है, अपने हब्बी के होम। फ्रीन ये सुनकर कहती है, ओ ऐसा है और ये तुम्हारी ससुराल कहाँ है?
बेकी कहती है, जो मेरे पास है दिस टाइम वो मेरे हब्बी है तो उनका घर मेरा ससुराल हुआ ना। फ्रीन ये सुनकर कहती है, बेकी मजाक छोड़ो और अंदर जाओ। एंड बेकी बहुत फास्ट फ्रीन के लिप्स पर किस करती है। एंड बेकी की वो किस बहुत ही फैशनेट थी। और बेकी फ्रीन के नेक के पास जाकर कहती है, जान मुझे घर नहीं जाना है बिकॉज मुझे अपनी जान की बाहों में सोना है। तभी बेकी के फ़ोन पर एक नोटिफिकेशन आता है बिकॉज बेकी के डैड बेकी के पास कॉल करते हैं एंड बेकी कॉल रिसीव्ड करती है। और डैड पूछते हैं कि वो कहाँ पर है और वो कब तक घर आएगी। बेकी अपने डैड से बोलती है कि वो आज फ्रीन के साथ है और वो उसके हाउस पर रुकेगी, वो घर नहीं आएगी। जब बेकी यह कह रही होती है फ्रीन के हाउस पर रुकेगी, फ्रीन ये सुनकर बहुत स्माइल करती है एंड वो बेकी से अपनी स्माइल को हाइड कर लेती है। बेकी अपने डैड की कॉल को कट करती है एंड साइलेंटली बैठ जाती है एंड दोनों ही पाँच मिनट के लिए साइलेंट हो जाते हैं, एक दूसरे से कुछ नहीं बोलते हैं। कुछ देर बाद फ्रीन बेकी से कहती है, क्या बात है जानू, आज आपको घर नहीं जाना है? तभी बेकी फ्रीन के नेक के क्लोज आकर कहती, मेरी जान क्या चाहती है, क्या मैं अपने घर चली जाऊं? बट मुझे आज अपने हार्ट की बाहों में सोना है। बेकी ये कहते हुए फ्रीन के नेक पर, उसके चीक्स पर एंड उसके लिप्स पर किस करती है। बेकी के ऐसा करने से फ्रीन की ब्रीदिंग एकदम हाई होने लगती है एंड फ्रीन भी कुछ देर बाद बेकी की वो किस उसे लौटा देती है और बेकी फ्रीन की शर्ट के बटन ओपन करना स्टार्ट करती है। जैसे ही बेकी शर्ट का फर्स्ट बटन ओपन करती है तभी फ्रीन कहती है, जानू स्टॉप, I thinks हमें घर चलना चाहिए, रात बहुत हो गई। फ्रीन क्लोज आकर कहती है, जानू ये सब तो हम अपने बेड पर भी कर सकते हैं। फ्रीन अपनी फीलिंग को बेकी के सामने ज़्यादा एक्सपोज नहीं करना चाहती है बिकॉज उसे याद है बेकी ने पिछले टाइम उसे कुछ भी करने नहीं दिया था। बट बेकी तो आज कुछ ज़्यादा ही फोर्स कर रही है, कार में ही सब कुछ करने को कह रही है। बेकी थोड़ा गुस्से में कहती है, जान अभी मूड खराब ना करो, अभी सब कुछ करने का मन है और घर पहुंचने तक तो मेरी सारी फीलिंग लॉस्ट हो जाएंगी और जान मैं ये कंट्रोल नहीं कर सकती हूँ। एंड छोटी बच्ची की तरह बेकी कहती है, मुझे बस चाहिए अभी के अभी। फ्रीन उसे फिलहाल सेटिस्फाइड करने के लिए लव बाइट करती है। बट जैसे ही ये सिचुएशन क्रिएट होती है, फ्रीन बेकी को कुछ ज़्यादा ही किस एंड बाइट करती है। फ्रीन बेकी के लिप्स को अपने फिंगर से रफ करती है एंड अपने लिप्स को लिक करते हुए एंड बहुत फास्टली बेकी के लिप्स पर किस करती है एंड वो धीरे धीरे बेकी के लिप्स पर मूवमेंट करती है और थोड़ा लॉन्ग टाइम तक दोनों ही एक दूसरे को किस करते हैं। तभी फ्रीन बेकी की ब्रेस्ट को धीरे से टच करती है। फ्रीन की इस टच से बेकी की हार्ट बीट बहुत हाई हो जाती है।
वो दोनों एक दूसरे को लव बाइट कर ही रहे होते हैं। तभी पीछे से एक गाड़ी हॉर्न मारती है। Because Freen ने अपनी गाड़ी किसी पार्किंग एरिया पर पार्क्स नहीं की थी, उसकी गाड़ी रोड पर थी। एंड जैसे ही वो गाड़ी हॉर्न मारती है, फ्रीन बेकी एकदम स्ट्रेट होकर बैठ जाते हैं। फ्रीन जल्दी से अपनी कार को एक साइड करती है एंड वो गाड़ी निकल जाती है। कुछ सेकंड तक वो दोनों ही कोई बात नहीं करते हैं। तभी फ्रीन कहती है, मुझे लगता है हमें घर चलना चाहिए। और बेकी भी यही कहती, हमें भी यही सोच रही थी, हमें घर चलना चाहिए। फ्रीन कार स्टार्ट करती है एंड बेकी बहुत स्माइल कर रही थी because उसे जो चाहिए था वो मिल गया, बट वो अभी भी सेटिस्फाइड नहीं है। एंड डीपली जो भी फ्रीन से चाहती थी वो प्राप्त नहीं कर पाई। फ्रीन कार को बहुत फास्ट ड्राइव करती है एंड वो घर पहुंच जाते हैं। सो गाइस, ये एपिसोड कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट एपिसोड भी हम बैक टू बैक अपलोड करेंगे। सो गाइस, इस एपिसोड में जो लव सीन हमने डाले हैं, अगर आपको लव सीन पसंद है सो comment में बताएं। और वैसे ही love scene and romantic Freen Becky real life love next episode के लिए वेट करें। और new episode Freen Becky sexual activity पर बेस्ड है। फुल मैरिड वाली फीलिंग देने वाली है Freen and Becky. So guys, हमारे साथ बने रहना न्यू वीडियो के लिए। Bye. Thanks for watching.